नमस्कार साथियों डॉक्टर उमन्खना होमियोपेथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राम में बर्फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम आपको बताएंगे एक ऐसा तरीका जिसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है यानि कि कुछ भी नहीं करना है और आपका सरीर, आपका दिमाग और आपकी आत्मा तीनों बैलेंस हो जाएंगे देखा गया है साथियों कि ऐसी ऐसी बिमारिया हम लोगों के बीच आ रही है जिसका हम लोगों के पास इदाज नहीं है और अगर हम अगर हम लोग अपने को ठीक नहीं रख पाएंगे अपने को सफ नहीं रख पाएंगे तो बहुत जल्दी इन बिमारियों के हम चंगुल में आ जाएंगे तो समयदारी इसी में है कि 10 लाक रुपए, 20 लाक रुपए का बाद में सरकारी अस्पटाल या प्राइवेट अस्पटाल में बिल देने से अच्छा है कि अपने को इत्ता स्वस्त रखें कि हमको कोई दिकती ना हो आज हम बताते हैं आपको साथियों ऐसी अद्भूत बात जो आपको मालुम है आपको इसके बारे में पता है लेकिन आपको ये अद्भूत है ये नहीं पता हो शायद हमारे बड़े बुजुर्गों को तो पता होगा लेकिन आज की युवा पीड़ी है जिसको की ना कोई रोटीन बचा है ना कोई काम का तरीका बचा है काफी लोगों में मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ बहुत ही सेश्ट और बहुत ही अच्छे बच्चे भी होँगे जो बहुत पढ़ाई कर रहे होँगे एमफिल डीफिल कर रहे होंगे लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होँगे जो जिनको 10 बजे सुबह तक नीद आती होगी जिनका पेठ हमेशा खराब रहता होगा की यह वीडियो हैं उनसाद के लिए है वीडियो है जो लोग आज भी इस आने वाला वक्त कित्ती बीमारिएं से भर्या कि पहले आफी है सय इस आया किर ना new पाँच हजार साल पुरानी हिंदुस्तान की बात बताते हैं जो हमारे बड़े बुजुर्ग आज भी घर में करते होंगे लेकिन हमारे जो नौजवान साथी हैं वो इससे दूर हैं इसकी महत्ता को समझते हुए भी नहीं समझ रहें अगर साथियों आपको स्वस्त रहना है आपके दिल, दिमाज, आत्मा सबको बैलेंस मोड में रहना है तो आपको यहाँ एक काम करना होगा और पेश है आपके सामने वहाँ जीवन को स्वस्त रखने की मैं कहूंगा सबसे जरूरी बात आपको साथियों अगर स्वस्त रहना है या हमको स्वस्त रहना है तो हमको हफते में एक दिन अपने शरीर की डीटॉक्सिपकेशन की तरफ जाना पड़ेगा और उसका सबसे इच्छा तरीका है फास्टिंग यानि व्रत आपको हफते में एक दिन व्रत रखना पड़ेगा फास रखना पड़ेगा यानि कि आपको उस दिन खाने पीने पे इतियात रखना पड़ेगा मैं इस वीडियो में शाबद कर दूँगा क्यों और आपके हर सवाल का जवाब अगर आप यह वीडियो पूरा देखेंगे साथियों आपको हर सवाल का आपको जवाब मिल जाएगा वरत साथियों अगर हम थोड़ा सा आउरवेडा की बात करें तो जाता है प्रता हारे एक वर्ड है सैंस्क्रिट में प्रता हारे प्रता हारे मीज प्रता मीज एस अगीस्ट और हारे मीज जो आप अनाज खाते ज्यानी की प्रता हार का मतलब हो गया वो सीमित भोजन जो आपको करना है जो भोजन के ही बिरुद्ध है और आपको वो भोजन करना है जो की आपके माइंड, बॉड़ी और सोल तीनों को संतुष्ट कर सके इस बात पर आपको जयान देना है और इसको सब से अच्छा तरीका है fasting सबसे पहले चर्चा करते हैं कि fasting हमारे लिए क्यों जरूरी है fasting साथियों हमारे लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि अंग्रे जी की जो कहावत है we are what we eat यहाँ गलत है एक कहवात और जो हमारे हिंदुस्तान की है या जो आयरवेदा कहता है वो यहां कहता है वी आर वाट वी डाइजेस्ट तो होता क्या है सातियों हमारे शरीर में जो डाइजेस्टिफ फायर होती है जिसको की अगनी कहते हैं, वहाँ जब दीरेंज होती है, तो या वो छीन पड़ती है, मंद होती है, कम होती है, तो हमारे सरीर में अम, यानि की अंडाइजिस्टेट फूर्ड इखटा होता है, यानि की टॉक्सिंस इखटा होते हैं और यहां toxins ही साथ ही हों, हमारे बाडी में इखटा होते हैं, हमारे बलड में इखटा होते हैं, फिर यहां डिपॉजित होते हैं और ब्रेन तक जाते हैं तो अगर हम फास्टिंग करके अपनी इस अगनी को रेगुलेट कर पाएं बाडी की, तो हम इन टॉक्सिंस को अपने खतम करके अपने शरीर की ओजस यानि इम्मुनिटी को बढ़ा सकेंगे, और जब इम्मुनिटी बढ़ेगी तो हमें कोई बिमारी नहीं होगी, तो यहां बहुत इmporomenट पार्ट है, कि आप फास्टिंग करें जैसा कि गांधि जी ने कहा था, कि आपका जो बॉड़ी है, आपका जो पैलेट है, मुझा, मुझा स्वाध है, यहां, आपके माइंड को गवन करता है, आपके दिमार को गवन करता है, as गांधिी सेट अब साथियों बात कर लेते हैं fasting के व्रत रखने के फाइले की होता है साथियों क्या है व्रत में वास्तव में आपके सरीर पर क्या मतद होती है हमारा जो सरीर का digestive system है वो सरीर का सबसे बड़ा system है और जब हम digestive system में हर समय खाते रहते हैं अपने digestion को आराम नहीं दे पाते हैं लेकिन जब हम fast रखते हैं तो हमारा digestive system को आराम मिलता है और energy conserve होती है body में जब यह energy body में conserve होती है तो यह हमारी अगनी को regulate करती है जो की digestive fire है आपके digestion के लिए responsible है इस अगनी का regulation होता है और यहाँ अगनी बढ़ती है तो आपके सरीर में जो undigested particles यानी के अम यानी की toxins हैं वहाँ खतम होना शुरू हो जाते हैं तो यहाँ बहुत important बात है जो आपकी fasting के ही जरिये हो सकती इसका कोई जरिया नहीं है इसलिए fasting हर किसी के लिए बहुत जरूरी प्रक्रिया है एक important बात आती है कि व्रत रखने की आपके सरीर को कब ज़्यादा जरूरत है आपके सरीर को सातियों व्रत रखने की वास्तम में जरूरत है शरीर आपको इसारा कर रहा है जब आपके सुबह उठे तो बहुत कमजोरी आती हो dullness होती हो डिजीनेस होती हो और आपके जुबान पे वाइट कोटिंग हो आपकी टंग पे वाइट कोटिंग हो अगर यहां दो symptom आप में हैं सातियों तो आप जान लीज़े कुद्रत इशारा कर रही है कि आपको यहां मे व्रत फिर सातियों विस से आता है कि हम फास्ट कैसे रखना सुरू करें बहुत असान सी बात है साथियों फास्ट रखने के लिए आपको कुछ जादा नहीं करना है, सबसे पहले आपको पता है आपके सरीर के लिए जो बुरा है वो आप खाना बन कर दें, चाहे वो शकर की चीजें हो, चाहे वो अनकुक फूड हो, चाहे वो फ्रीज फूड हो, चाहे वो रात का लेफ्ट ओवर फूड हो, इन तमाम तरह का जो हम लोग खाना अपने पास इखटा करे हुए हैं, सब पैक्ड फूड और सारी जंक फूड और यह स्ट्रीट फूड इनको हमको बंद करना पड़ेगा, अगर आप यह बंद करते हैं तो आप आधा फास्टिंग के लिए आगे बढ़ चुके हैं, जिसको की आयोवेदिक फास्टिंग भी कहते हैं एक विसाय आता है साहब फास्ट हम कब रखें, हम आपको उसका सबसे अच्छा तरीका बताएं आप फास्ट तब रखिए जब आपका पंडित या जोतिस कहें और अगर आप उसे भरोसा नहीं करते हैं तो जिस दिन आपकी सबस्यादा पार्टियां होती हो आप उस दिन फास्ट रख लीजए, यानि कि मैं कहूंगा संडे को आपका संडे खराब होगा, दो-तीन हपते आपको सूना पन लगेगा लेकिन उसका उत्ता ही ज़्यादा आपको आनन्द आएगा क्योंकि आपका माइन फ्री रेडिकल से फ्री हो चुका होगा और आपने सोचने की छमता बहुत बढ़ गई हो जैसा कि Benjamin Franklin साहब ने कहा है महांदार्षनिक हुए है अब सातियों फास्टिंग में एक बात आती है जो आईरवेद कहता है मैं अपने लिए मुझे ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ी मैं हुमियोपटिंग डॉक्टर हूँ लेकिन फिर भी मुझे पढ़ना पड़ा कि अपने को कैसे स्वास्ट रखे और मैं आपके साथ वही सब बाट रहा हूँ फास्टिंग रखने के लिए सातियों अपने में कौन साब में दो सायरवेदी के साब से वह पता करना बहुत जरूरी है तीन तरह सायरवेद में एनर्जी क्लैसिफाई होता है आपको ये समझना चाहिए मैं नई पीडी को ये बात बताना चाहता हूँ हो सकता है आपको हेक्टिक लगे लेकिन फिर भी आप सुनिये तीन तरह का एनर्जी फ्लो बाडी में होता है एक होता है वात एक होता है पित और एक होता है कफ वात साथियों आपका एनर्जी आफ मूवमेंट होती है आपके बाडी में जित्ता भी आप सांस लेते हैं ब्रीफ करते हैं, आपके cell कलों करता है, अंदर का एंवार्मेंटन करता है, वहाँ सब उसके लिए responsible होता है वाथ और वाथ में यहाँ energy फोल करती है, इस्पेस एंड एर में वात का जो patient होता है साथियों अगर आप में दो quality है तो आप वात से आप अपने को associate कर सकते हैं वात का मरीज बहुत flexible होता है बहुत सोच वाला मरीज होता है और जब यहां वात उसका derange हो जाता है तो उसमें fear और anxiety बहुत develop होती है तो आप इस simple दो चीजों से अपने में बात का diagnosis कर लेंगा अगर आपको यहाँ symptom है तो जो आपको बुरत रखना है उसमें आपको बिल्कुल पानी पीने वाला बुरत नहीं रखना है बिल्कुल वो मना है आपको orange mango यहाँ सब juices पीने है और इस तरह आपको fast रखना है दूसरी स्थिती आती है साथियों पित की पित is your digestive system आपको जिता nutrition होता है जो भी आपका absorption होता है simulation होता है इंट्रस्टाइन में वो पित से related होता है पित में जो energy flow करती है it's of fire and water यह heat energy होती है आपके body की digestive energy होती है इसलिए जो पित का पेस्ट होता है वो थोड़ा सा short tempered तेज और बहुत तेज दिमाग का intelligent होता है लेकिन जब यहाँ पित नीज हो जाता है तो वो jealousy वाला मरीज हो जाता है ऐसे मरीज को थोड़ा सा जो हरी सब्जियों का juices होते है वहाँ व्रत में पीनी चाहिए वहाँ उसको फाइदा करेंगे आप पानी पे dependent होने वाला व्रत भी रख सकते हैं या fast कर सकते हैं तीसरा होता है कफ कफ साथियों आपके body के structure का जो है वहाँ सूचक होता है यहाँ जो है वहाँ air and water में इसका जो है वो सामेविजन होता है यह दो energies होती है जो इसमें flow करती है यहाँ आपके body structure के लिए responsible होता है इसका मरीज बहुत ही adjustable होता है बहुत ही सोच वाला होता है लेकिन जब आपका कफ दिरेंज हो जाता है तो आपको जो है वो irritation और आपको hatred वाला आपमें condition आ जाता है वरना यहाँ बहुत soft speaking होता है अगर आपको कफ है साथियों तो आप सबसे अच्छा खिचडी वाला व्रत रखिए mono किचडी आप खाईए वहाँ आपके लिए सबसे अच्छा है अब साथियों आपके व्रत को successful बनाने के लिए सफल बनाने के लिए आपके सरीर और आपके जीवन के लिए मैं दो तीम बाते बताना चाहूंगा पहली बात साथियों है कि आप इस दवरान CCFT बड़ी मशूर है क्यूमीन कोरियंडर फनल क्यूमीन मीज जीरा कोरियंडर मीज धनिया और फनल मीज जीरा आप इनकी चाहे पी सकते हैं यहां बहुत फायदा करती हैं और आपके बाड़ी को पूरी तरह डिटॉक्स कर देती है चाहे वो लेवर हो चाहे वो किट्टी हो कुछ हो आपके बॉड़ी को डिटॉक्स करते थी, यहाँ CCFT, क्यूमिन, फनल और कुरेंडर, यहाँ जो है आप ले सकते हैं दूसरी बात जो आपको जहां रखती हैं, जो वरत रखें वो जिस दिन रखें, फिर हमेशा उसी दिन रखें, इससे आपका बॉड़ी ऑटो प्रोग्राम डो जाता है उस वक्त के लिए और आपको लाब देता है अब एक सबब बात और आती है कि वरत को खत्म कैसे करें, वरत को सातियों खत्म करने का भी एक बहुत अच्छा तरीका है हम लोग क्या है जैसे, अभी हमने एक बार गलती है करी ती जब तक हमें ये बात मालूम नहीं थे हमने फास्ट रखा, निर्जल लखा, पानी भी डी पिया, पूरे दिन एका दशी पिया भी रखा था लेकिन अगले दिन दुगना खा लिया, तो ब्रत रखने का तरीका ही है साथ हूँ, जिते दिन आप ब्रत रख रहे हैं, फास्ट कर रहे हैं, consecutively, कोई लोग 2 दिन करते हैं, कोई लोग 1 दिन करते हैं, उसके उते ही दिन पहले और उते दिन बाद भी अपने को सयम रखे, य आप जो प्रत रख रहे होंगे, फास्ट कर रहे होंगे, तो आपके शरीर में हैडेक होगा, आपको एंजाइटी होगी, इसको साथियों बहुत चिंता में ना ले, अगर आपके एंजाइटी और ठकान और सर में दर थोड़ी देर के लिए तो समझ ले यह अच्छा है, शरीर कर रहा है, होता क्या साथियों कि जब आपको खाना नहीं मिलता और आपके शरीर को गुलुकोस बहुत ज़्यादा अपने फूट से लेने की आदत हो गई है, जब उसको वहां नहीं मिलेगा, तो वह जो आपके बॉड़ी में आम जमा हुआ है, जो टॉक्सिंस अंडाइट जमा हुआ है, उससे उस फूट को वह इस्ट्रैट करेगा, और इससे आपका बॉड़ी और पुरिफाई होगा, तो इस इस्तिती में आपको थोड़ा सा हैडेक या इन्राइटी हो सकती है, तो इसको आप कतई चिंता में ना ले, हाँ अगर ये लंबे वक्त तक देलके, देखें कि आपको क्या धिरेंडमेंट है, ये साथ यो एक छोटी सी बात थी, कुछ पल का ये वीडियो था, लेकिन यकीन मालिए मैंने अपने सरीर को अच्छा करने के लिए इसको पढ़ाता, तो मैंने कहा कि आप से भी इसको साजा करें, यह आईरवेद की जानक करने के बाद मैं समझा कि फास्टिंग की बहुत तहिमियत है, और हमारी युवा पीड़ी को, हमारी यंग जन्देशन को, जो जहां मिलता है वो रखने की, खाने की आदत है, रात में फ्रिज में खाना डूढने की आदत है, पार्टिओं में खाने की आदत है, हर सामें, द रहाना पड़ेगा यहां बहुत चरूरी है आप ऐसा करें साथियों और हमको कमेंट पॉर्शन में बताएं आपको एक महिना आपने एक्सर्साइज करी फिर आपको कैसा लगा आपके मन में क्वेड कर्म होतो परफिह कर सकते हैं पुषिश करेंगे तकता संतों चाल CTA कैसा दें सकें सिह मैं इंद्र को यहां बता दूल साथियों पिर भता दूं लिए में सवी परसंद नहीं यह तो मैंने अपने लिए जानकारी कें आपको बाठी है आपको कोई भी बिमारी हो, कोई भी क्रानिक डिजीज हो तो आप किसी कुछल, किसक से पूछ के ही कुछ करिएगा यूँ अपने मंद से इस वीडियो के अधार पे ना करिएगा इससे लेकिन आपकी जानकारी हो, आपके दिमाग में बात बैठे हमारी वाप वीडियो के यह हमारा मकसद है निवेदाने सातियों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने चैनल को आपने सब्सक्राइब करा होगा अने साथियों से सब्सक्राइब कराईएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो यहीं प्राक्त करते रहेगा धन्यवाद कर दो आपने सब्सक्राइब किकला हो ईपने सहampf हो झाल्याद फन्यवाद सबसे खाम इन्यवाद यहीं झाल्याद झांबल झांबल कि लुट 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 लुट